अभीनेंदन आपार और बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों जियोति श्विग्यान के इस अधियासिक चनल पर और मैं हूँ आप सब का एश्ट्रो दोस्त रुपे भार शाल दो हजार तेईस के लिए जब तीन अलग अलग शित्रों को ध्यान में रखके अन्यूल प्रेडिक्शन बनाई गई तो कई सारे लोगों के मन में बहुत सारे प्रश्ण उठे थे कि लगना की हिसाब से तो दे दी फिर राशी के हिसाब से क्यूं कि आप तो लगना की हिसाब से ही देते हो चलो चलो राशी के हिसाब से दे दिया फिर निम्रोलोजी के हिसाब से किम अब जो अधारी ग्रूप के साथ यह इंसिडेंट हुआ है इंडेंबर्ग का जो रिपोर्ट आया है और जो मार्केट में क्रैश देखा गया है आज इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करें जेगा उनके लिए 2023 कैसा रहा रहेगा उसके वीडियो की क्लिप दिखाई गई थी कि टफ है तो मुलांग के अधार पर चार जनवरी का ही वो वीडियो है आज 27 जनवरी को केरियर प्रोस्पेक्स में किस ट्रकार की बाधाय आ सकती है वो गटनाकरम आप गौतम अधानीजी के साथ देख सकते हैं क्योंकि उनकी जन्मतारिक भी 24 है मतलब उनका मुलांग 6 है अब क्योंकि दोपहर में जब वीडियो डाला गया था और जो कुंडली मेरे पास आई थी मैंने दोपहर के वीडियो में भी कहा था कि मुझे इतनी श्यारिटी नहीं लग रही है इस कुंडली के म माध्यम से तो मेरी पूरी टीम लगी हुई थी कि प्रॉपर टाइम और उनकी जो पोजिशनिंग है उसके इसाब से वो मैच होना चाहिए कई बार क्या होता है कि इंटरनेट से आप उठा लेते हैं लेकिन कुंडली जो भी बंती है वो देख के आपको एक अंदाजा तो आ फाइनली जो कुंडली हमारे पास आई है अब दो 2023 में किस प्रकार की परिस्थितियां इनके लिए बनी रही मुलान के हिसाब से तो वो वीडियो में हमने दुपेर में दिखाया था कि मुलान च्छे वालों के लिए कैरियर प्रॉस्पेक्स में यह मामला तौफ रह सकता है राशी के हिसाब से देखें क्योंकि इनकी कुंब राशी है व्रिशब लगना की कुंडली है और तीसरे बाव में शुक्र राहू की यूती है बाग्य बाव में शनी केतु की यूती है शनी पकरी चल रहा है जिसका ट्रांजिट अभी दशम बाव में हो गया मतलब चंद्र गुरु का जो गज केसरी योग था वहाँ पे शनी की एंट्री होना शनी चंद्र का वीश योग का प्रभाव जो एक्टिवेट हुआ है उसके कारण ये परिस्थितियां विपरित बनी है 13 नवंबर 2022 से ये इनके लिए विपरित समय शुरू हो चुका था जो राशी के इसाब से देखें तो 12 मार्च 2023 तक चलेगा लेकिन उसके बाद भी परिस्थितियां जो लोग भी इन्वेश्ट करने वाले हैं या इन्वेश्ट किया हुआ है अब क्या होगा क्योंकि ये अदानी ग्रूप के ओनर है तो जो भी वीडियो की भरमार चल रही है कि अदानी ग्रूप दिवालिया हो जाएगा बहुत बड़ा स्कैम हो जाएगा ये कुंडली ऐसा कुछ भी नहीं दिखा रही है बहुत सारे ग्यानी महात्माओं के कमेंट्स पढ़ने को मिले कि आप एस्ट्रोलॉजर कम और किसी अउद्योगीक ग्रूप के सपोर्टर ज्यादा दिखते हो देखिए साथ क्या है कि आपने अदानी ग्रूप में इन्वेश्ट किया हो या ना किया हो वो दोनमबर की बाप है लेकिन बहुत सारी जंता ने इसमें इन्वेश्ट किया है और बहुत कुछ कमाया भी है कईयों ने बहुत अच्छी तरह से COVID के इस फेज में भी कमाया है COVID के इस फेज में अगर इनके शैर्प इस हाई तक पहुँचे है कोई भी अगर किसी भी हाइट तक पहुंचता है तो उसकी मैनत और बुद्धी को आप क्वेशन नहीं कर सकते क्योंकि आपने वहाँ पे नहीं पहुंच पाए उनके जन्मान के इसाब से अगर हम चले क्योंकि बहुत सारे लोगों की यहां के इन्वेश्टमेंट है तो एक बात ता है क्लियर बात कि ये दिवाली अपन या एकदम ठंडे बसे में चला जाएगा लोगों की मूरी डूप जाएगी ऐसी संभावनाय हमें नहीं दिख रही है लेकिन 2023 का साल अगर तीनों को मिला के दिखे मुलां के हिसाब से गौतम अदानी जी के लिए ये टफ दिख रहा है राशी के हिसाब से 13 नवंबर 2022 से जो समय शुरू हुआ वो 12 मार्च 2023 तक चलेगा लेकिन परिस्थितियां यहां पे भी खतम नहीं हो रही है क्योंकि उसके अगले ही दिन 13 मार्च 2023 को शुक्र का राशी परिवर्तन इनके बारवे घर में हो जाएगा जहां पे व्रुशब लगना में आल्रेडी राहु चल रहा है तो बारवे घर में लगनेश का जाना ठीक नहीं है शुक्र राव की यूति व्याय भाव में बनेगी और इनके जन्मांक में भी पराकरम सामने शुक्र राव की यूति है तो ये समय भी इनके लिए नेगेडिव रहेगा जो 13 मार्च से 6 अपरेल तो हम कह सकते हैं कि 13 नवंबर 2022 से जो समय शुरू हुआ है वो 6 अपरेल 2023 तक का समय इनके लिए ज्यादा विपरित रहने की पूर्ण संभावना है उसके बाद 18 अगस्त 2023 से एक समय शुरू होगा जो 17 अक्टूबर 2023 तारिकों को अच्छे से नौट कर लिजिएगा जो भी आप स्टॉक मार्केट में वगेरा कर रहे हो यह इनकी कुंडली के उपर से हम बता रहे हैं तीनों चीजों को समय लित करके निमरोलोजी का तो देख लिया राशी और लगना दोनों को समय लित करके और यह इतना डीटेल अनालिसिस इसलिए किया गया क्योंकि बहुत सारी लोगों की पूजी इसमें लगी हुगी तो आपको पता होना चाहिए कि अदानी ग्रूप के ओनर की कुंडली 2023 के लिए क्या कहती है तो 13 नवंबर 2022 से जो शुरू हुआ है राशी और लगना को सम्मिलित करके चले तो 6 अप्रेल 2023 तक का समय इनके लिए थोड़ा सा ठीक नहीं दिख रहा है ग्रूप लगना की अगर आप डेट वाइस प्रेडिक्शन चेक करो तो 27-28 नेगेटिव बताई गई थी या 27 तारीख ही है जहां पे यह हुआ है फेबरुवारी महीने में दो तारीखे ऐसी है ये भी मैं बता देता हूँ ओवराल 6 अप्रेल तक है फेबरुवारी का जो व्रुशब लगना की अगर हम बात करें तो उनके स्पेसिफिक नेगेटिव डे है हमें नहीं पता कि उसमें सैटर्डे संडे आ रहा है है या और कुछ है लेकिन 8 और 9 फेबरुवारी और 10 फेबरुवारी ये 3 दिन और उसके बाद 24, 25 और 26 फेबरुवारी व्रुशब लगना के लिए मतलब गौतम अदानी जी की जो कुंडली है व्रुशब लगना की उसके लिए विशेश नेगेटिव है वैसे ओवर ओल ये पिलियर्ड इनका 6 अप्रेल 2023 तक चरेगा उसके बाद 18 अगस से वापिस इनके लिए परेशानिया शुरू होगी ये उनके स्वास्य के उपर कुछ इंपेक्ट हो ये भी हो सकता है उसके कारण उनका जो कॉंसेंट्रेशन होना चाहिए मादेवकरे स्वास्य के उपर कोई संकट नहीं हो लेकिन 2023 इनके लिए प्रॉब्लेमेटिक दिख रहा है क्योंकि तीनों जगह पे मुलांग हो चंद्रराशी हो या लगना हो उनके लिए परेशानिया थोड़ी सी ज्यादा बनी हुई है तो इन डूरेशन 6 अपरेल के बाद 17 अगस तक का समय इनके लिए अच्छा है 18 अगस से 17 अक्टूबर मतलब आधा अगस पूरा सप्टेंबर और आधा अक्टूबर ये इनके लिए वापीस थुड़ा सा एक प्रकार से अगनी परिक्षा का समय हम क्या सकते हैं बिजनेस सेक्टर में तो वहां पर उनके स्टॉक में अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हों आपको कहीं पर भी खरीद या बेच करनी है तो यह जन्मां के हिसाब से तो हम कह सकते हैं कि ओनर की कुली ये कह रही है तो आपको किस हिसाब से चलना है आप देख लीजी उससे पहल नवंबर से 24 डिसंबर मतलब डिसंबर का महिना इनके लिए वापीस क्योंकि लगनेश 6,000 में जाएंगे शुक्र लगनेश जो होते हैं वो इनके 6,000 में जाएंगे तो ओवरॉल 2023 जो इनका ड्रीम रण गया है ऐसा नहीं दिख रहा है तो हर किसी के जीवन में उतार चड़ आता है जो भी टॉप पे जाता है कोई भी इंसान हो वो जीवन में सिर्फ प्रगती ही करें ये तो नहीं होता लेकिन जो धानाय अभिव्यक की जा रही है कि ये मतलब बलून ब्लाश्ट होगा और ये बहुत बड़ा स्केंडल आएगा ये कुंडली ऐसा कुछ नहीं दिख लेकिन 2023 का साल तीनों हिसाब से मुलां के इसाब से देखे राशी के इसाब से देखे और लगन के इसाब से देखे तो तारीखे मैंने आपको बता दी अच्छे से वीडियो को एक दो बार सुन लीजिएगा कि ये तारीखे अदानी ग्रूप के ओनर के लिए ठीक नहीं दि स्टक हो गई या फिर डूप गई डूपने का तो कोई सवाल हमें नहीं लग रहा है कि इस कुली में कहीं पे भी है कि ये डिफॉल्टर हो जाएंगे कुछ लोग जैसे इंडिया से बाग गए हैं ऐसा कुछ होने वाला है लेकिन 2030 यस पिछला जो इनका ड्रीम रन गया है को इनके बाद के 18 महीने इनके दसमभाव में आ जाएंगे राहू तो राहू जिसके दस में दुनिया उसके बस में ऐसी कहावत है बहुत ही फैवरीट प्रचलीद है तो फ्यूजर इनका अच्छा है लेकिन 2023 में यह जो समय अंतराल बताया है यह इनके लिए थुड़ा सा ठी लोइस्ट रेंज में ज्यादा इसमें मतलब लॉंग टम इंवेश्टमेंट करने की सोचे तो बॉटम प्राइस से आफ करी सकते हैं अच्छा मुनाफ़ा मिल सकता है अधरवाइस डे टू डे या इंट्रणे ट्रेडिंग करने के लिए गए तो इन डेट्स को याद बस जब तक यह मेरे पास ऑथेंटिक माहिती नहीं थी तब तक मैं कुछ भी बोल दू यह ठीक नहीं था अब जब मेरे पास है तो यह पूरा चित्था है कि गौता मनादी अदानी जी के लिए 2023 कैसा रहेगा और कौन सा समय अंत्राल इन के लिए थोड़ा सा ठीक नहीं दि सबसे पहले मिलते रहे और हमसे अगर लाइफ के किसी प्रॉब्लेम के लिए सॉलीशन चाहते हैं स्वागत है आपका वाट्सप नमबर थमनेल में दिया हुआ है कॉल मत किजिएगा कॉल सम नहीं ले पाएंगे अपना नाम बट डिटेल्स और प्रॉब्लेम्स डीटेल्स क 444-3110 उसके उपर लिंक दीजिए अक्षाई जी आपको वहाँ पर मिलेंगे प्रॉसीजर वहाँ पर समझा दिया जाएगा नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे जाए